हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। इकतीस छः सौ इकसठ भर्ती अपडेट में बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए। इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है कि नियुक्ति पत्र के लिए डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा अनिवार्य है, क्योंकि अगर आप ये डॉक्यूमेंट नहीं ले जाते हैं तो पूरे प्रदेश के जितने भी ज़िलों के बीएसए हैं उनको सभी को आदेश जारी कर दिया गया है कि नियुक्ति पत्र के लिए ये दो डॉक्यूमेंट अनिवार्य हैं। कौन-कौन से ये दो डॉक्यूमेंट हैं? सबसे पहला डॉक्यूमेंट आप लोगों के लिए आपका जो डॉक्यूमेंट आपने जो सबमिट किया है, तो उस डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद आपको एक स्लिप मिली होगी दो दिन काउंसलिंग में जो आपने डॉक्यूमेंट सबमिट किया है वो स्लिप अपने पास बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से रख लीजिएगा। और स्लिप छोटी सी होगी तो उसको अपने मोबाइल फ़ोन में कैप्चर कर लीजिएगा या उसका प्रिंट आउट भी निकाल लीजिएगा, ताकि इन the case खोता है तो आपके पास उसका विकल्प उपलब्ध हो। पहली बात। दूसरी बात कि आप अपना फ़ोटोयुक्त पहचान पत्र यानी कि अपना आईडी प्रूफ, चाहे वो पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, डीएल हो, पासपोर्ट हो, एनीथिंग, वो ये, ये दो डॉक्यूमेंट आपके पास ओरिजिनल फॉर्म में होने चाहिए। ठीक है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि आदेश जारी हो चुका है नियुक्ति पत्र के लिए और कल संभवतः बारह से एक, एक बजे के आसपास आपको बुलाया गया होगा। तो जो तय समय है, क्योंकि आप एक शिक्षक हैं और यहीं से आपका सारी पंक्चुअलिटी देखी जाएगी, तो उससे पूर्व पहुंच जाइएगा। लगभग घंटे भर पूर्व वहाँ पर आप आराम से एक दूसरे से परिचित होंगे, क्योंकि उसी ज़िले में आप लोगों को बीआरसी पर मिलेंगे आप सभी मीटिंग के दौरान, प्रशिक्षण के दौरान, तो अपना परिचय बनाते रहिएगा और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि आदेश जारी हो चुका है, नियुक्ति के बाद वेतन की बात कही गई है, क्योंकि जब से आप पदभार ग्रहण करेंगे उससे एक वर्ष तक आपका परिवीक्षा काल यानी कि आपका ट्रेनिंग पीरियड माना जाता है और एक वर्ष के लिए अस्थायी तौर पर आप रहते हैं और एक वर्ष पूर्ण होने के बाद आप परमानेंट हो जाते हैं। तो एक वर्ष स्थायी नौ अस्थायी नौकरी और वेतन की बात की गई, तो सभी चीज़ों पर आइए चर्चा कर लेते हैं। तो ये आपका नियुक्ति का आदेश है और ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय में योजित जो विशेष अनुज्ञा याचिका है ट्रिपल वन नाइन एट बटा दो हज़ार बीस राम शरण मौर्य व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश सरकार, जो जिसमें जो 21 मई और विशेष अनुज्ञा याचिका छाछठ सत्तासी बटा दो हज़ार बीस सूबेदार सिंह उत्तर प्रदेश बनाम जो आपकी नौ जून को पारित किया गया उसी क्रम में है। और सरकार ने एकदम स्पष्ट इसमें कहा है कि उसी के पालन में होगा और ये सारी चीज़ें आपके जो आपको नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाएगा उसमें ये सारी चीज़ें मेंशन होंगी। ठीक है, तो इसमें एकदम स्पष्ट है कि इसी के अनुपालन में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा जो संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापकों के प्रथम चरण में नियुक्ति उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली जो उन्नीस सौ बयासी है अद्यतन यथा संशोधित के हिसाब से आपको किया जाना है। और इसके उपरांत विधिवत कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से जिस दिन आप कार्यभार ग्रहण करेंगे यानी नियुक्ति पत्र निर्गत हो जाएगी, उसके एक हफ्तों का समय दिया जाता है आपको कि एक हफ्ते के अंतर्गत आप बीएसए कार्यालय पर जाकर अपना पदभार ग्रहण करेंगे। उस तिथि से जिस दिन आप प्रभार ग्रहण करेंगे बीएसए कार्यालय में, उस दिन से आपका वेतननामा स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक वर्ष का परीक्षा काल वहीं से माना जाएगा। तो आपको सहायक अध्यापक के पद पर वेतन बैंड दो से आपको तिरानवे सौ, जो आपका तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्रेड पे बयालीस सौ पर है लेवल छः में, एक वर्ष के परीक्षा काल पर अस्थायी रूप से निम्नलिखित शर्तों के अधीन आप नियुक्त प्रदान किया जाएगा। और ये नियुक्ति आपकी अंतिम निर्णय के अधीन रहेगी सर्वोच्च न्यायालय के, जिसमें आपकी डिटेल चीज़ें होंगी, रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, जाति और आपका पुरुष है या महिला, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा आपको जो नियुक्ति पत्र होगा उसमें तो ये सारी चीज़ें मेंशन होंगी कि आपका सुप्रीम कोर्ट के अधीन ये भर्ती है और सारी चीज़ें। इसके अलावा अगर कोई त्रुटि पाई जाती है आपके, क्योंकि ये माना जाएगा कि आपने जितने डॉक्यूमेंट अपने सबमिट किए हैं वो सभी सही हैं, अगर उसमें कुछ फर्जीपंती या कूट रचित पाया जाता है तो तत्काल प्रभाव से ये आपका उत्तरदायित्व होगा और स्वतः निरस्त माना जाएगा आपका ये नियुक्ति पत्र। और ये सभी चीज़ें संबंधित अभ्यर्थी अपना योगदान सात दिवस के भीतर नियुक्ति पत्र निर्गमन की तिथि से जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय पर देंगे, जिनके विद्यालय आवंटन के संबंध में पृथक से कार्रवाई की जाएगी। तो अभी विद्यालय आपको आवंटित तो होना नहीं है, मैंने बार बार चिल्ला चिल्ला के बोला है अभी, तो आप बीएसए कार्यालय पर जाकर अपना पदभार एक हफ्ते के अंतर्गत आप पदभार ग्रहण करेंगे, ठीक है, कोई डाउट नहीं। तो सभी को ढेरों शुभकामनाएं और थोड़ी भी त्रुटि मत करिएगा। पुनः बोल दूं, डॉक्यूमेंट की स्लिप जो मिली होगी आपको काउंसलिंग सेंटर से वो, और अपना आ, कह सकते हैं कि पहचान पत्र, ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट तरीके से रख लीजिएगा। अपना बैग रख लीजिएगा, वाटर बॉटल अपना ले लीजिएगा, मास्क ले लीजिएगा, सैनिटाइजर ले लीजिएगा और अपनी सुरक्षा का ध्यान रखिएगा। मिलिए जुलिए सबसे, क्योंकि आपको उसी ज़िले में अब रहकर नौकरी करनी है और बेसिक शिक्षा में अपना योगदान देना है, तो सबसे मिलिए और पुनः आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। Best of luck, thank you so much.